तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी तबादेना ताकि जैसी नहीं वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले अपडेट मेले तो चलते हैं दोस्तों आगे मेरे नाम सब्सक्राइब मेरे चैनल ऐसे ट जाएगा सेंसंग माय फाइल का एक नहीं अपडेट आया है यह जो अपडेट आया यह है आप देखेंगे इस एप का वर्जन है 13.1.02.362 करके वर्जन आया है जिसका अपडेट का रॉल आउट डेट है 21 को सेप्टेंबर को इसको रॉल आउट किया गया है जिसका साइज ह यहाँ पर दोस्तों क्या किया गया है जैसे मैं इसको अपडेट पर क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर क्या किया गया है इस अपडेट में वैसे उन्होंने कुछ डिस्क्राइब नहीं करा कि इस अपडेट में क्या चेंजिस किया गया है बट इस अपडेट में जब भी कोई आपडेट आता है चाहे mobile software अपडेट हो या कोई app अपडेट हो तो उसमें bugs को fix किया जाता है और security को enhance किया जाता है या security को improve किया जाता है क्योंकि जैसा कि मैं आपको थोड़े से ब्रीफिंग करके बता देता हूं और यहाँ पर आपको थोड़े सा एक शॉट बता देता हूं यहाँ पर आप देखेंगे इस एप काम क्या माई फाइल मैनेजर फाइल स्मार्टफोन जस्ट लाइका एक्स्पोजर ओन यूर कंप्यूटर जैसा कि दिखाई देगा ऊपर की तरफ जो भी लेटेस्ट आपकी फोटो या वीडियो या जो जो भी activity हुई होगी सब आपको latest यहां पर मिल जाएगी ऐसे कि वहाँ पर end बनाके भी आ रहा है 11 new file एडिर्स तो आपको जो भी नया चीज है यहां पर recently मिल जाएगी नीचे की तरफ आएंगे category मिल जाएगी images, videos, idios, documents, download and apk files सब आपको directly मिल जाएगा आपको वीडियो देखना है तो वीडियो फे click करेंगे तो जितने वीडियो मिल जाएगी इडियो फाइल आजाएगी documents पर आएगे, documents पर आएगे, image पर आएगे, इमेज पर आएगे, ऐसे downloads पर आएगे, ऐपी के file होगी तो AP के file आएगी, सब कुछ आपको यहाँ पर एक की बार में one click में मिल जाएगा, नीचे की तरफ आपको internal storage मिलेगा, SD card डगा के रखाओ, तो आपको SD card का option मिल जाएगा नीचे अगर आप यहां पर one drive को signalization करके रखे होंगे तो यहां पर one drive को भी आपके जो भी data हो यहां मिल जाएगा Google Drive भी अगर यहां पर log in कर लेंगे तो Google Drive का भी आपको data मिल जाएगा ऐसे ही नीचे अगर आपने कोई प Ebola आपका तो उसका लिंक यहाँ पर डाल देंगे तो वह भी आपका डेटा यहाँ पर आपका काम करने लग जाएगा उसके लिए आपको इस ad-co update करना होगा उसके बाद आप थूरी यहां पर इतोरी तरी कैसे सिपको को अब्रेट करना होगा जिससे कि आप यहां पर कनेक्टिविटी को इंप्रूफ कर सके हैं ठीक है यह तो हो गया आपको यह चप सीजें मिल रहे हैं नीचे आपको रिशाइकल बिन को ऑप्शन मिल रहा है जो भी आपने यहां से डिलीट करा होगा माई फाइल्स के अंदर से सब आपको यहां पर मिल जाएगा और सबसे बेस्ट अप्शन इसका ऑनलाइज फाइलिस के लैघ्लरी में कितना आपका रिसायकल पड़ा हुआ है अन्यूज ऐप कितनी हैं कितनी फाईल कितनी लाज पाइलिये सब सचा फीचा फीचा लगता मुझे इस चीज़ का ठीक है जैसे कि यह लार्ज फाइल है दिखा रहा हो तो आप यहां से डारेटली डिलीट भी कर सकते हैं यह तो हो गया नॉर्मल इसके बाद यहां ट्री डॉट्स पर जाएंगे तो आपको मिलेगा क्लियर रिसेंट फाइल अगर आप यह पर क्लिक करनेंगे तो क्लियर हो जाएगा यहां पर आएंगे आप सेटिंग एडि डेंड मेनों को जी अप्षुन मिलेगा तो आप यहां पर कैट्री इसको उपर लोकेा सकते हैं साथ में आप यहांपर इससरण को बिल मिल जाएगा उनए अप टारीट को लिए आप चाहें तो आयांवोगा ङू आप जाहें इसको use करेंगे तो आपको इसको allow करना हो रहेगा तो ही आपको वो access कर पाएगा mobile data को, साथ में आप यहाँ गर hidden file भी कर सकते हैं और show भी कर सकते हैं नीचे analyze storage में आप large file का size set कर लेगी कितने MB की file होगी जो large मिल जाएगी तो आपको वो बता देगा, नीचे permission मिल जाएगा, customer services मिल जाएगी, तो यह सब चीज़े आपको यहाँ पर मिल जाएगा, यह तो हो गया normal सी, अब यहाँ पर मैं Android storage पर गया, अब like मुझे कोई भी folder को copy या paste करना है like मैंने download को यहाँ से copy करा copy करने का दिए, इस folder में गया और मैंने यहाँ पर copy कर लिए, यहाँ पर आप जाने का दिए, यहाँ से hide pop-up कर लेंगे, उसके बाद आप कोई दूसरा टाक्स भी यहाँ पर कर सकते हैं, तो मतलब multiple tasks यहाँ पर कर सकते हैं, और यहाँ पर आप ऊपर की तरफ देखेंगे, तो आपको notification आ रही होगी कि वो copy हो रहा है, तो ऐसे करके आप पाँच आइटम को फटाफाट यहाँ पर एखटे काम कर सकते हैं, दोस्तों यही my file app थी, इस updates में overall उसका experience को update किया गया है, और security को enhance किया गया है, security क्योंकि data होता है तो security बहुत important है, और enhance बोले तो bugs जो भी होँगे, हो सकता है, इस app में कोई bugs होँगे, मेरको नहीं मिले, और भी किसी user कोई bugs होँगे, तो उसको यहाँ पर fix out किया गया है, तो overall यही update था, ऐसी नए updates के लिए मेरे चैनल जरू subscribe कर लेना, तो thank you दोस्तों तो आपको यहीड़ी वीडियो पसंद आई होगे, अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको यहीड़ी वीडियो पसंद आई होगे, तो please like जरू करें, और अगर आपको यहाँ चैनल को जरू subscribe कर लेना, notification बेल आइकन को भी दबा देना, और हो सके तो